नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुनील और आप देख रहे हैं अपना लोकप्रिय यूट्यूब चैनल जिसका नाम है सुनील जसवाल Bibliophile. दोस्तों इस वीडियो में हम लोग हिस्ट्री के टॉप 10 टॉपिक डिस्कस करेंगे जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। दोस्तों आप जो भी कमेंट बॉक्स में टाइप करते हैं, आप जो भी हमें सजेशन देते हैं, हम लोग उसे एज ए फीडबैक लेते हैं और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इंप्रूवमेंट करके आपको बेस्ट से बेस्ट मटेरियल प्रोवाइड करवाने की कोशिश करते हैं। दोस्तों यहाँ पे मैं आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ। दोस्तों मेरा मकसद है कि सभी तक एजुकेशन पहुँचे। दोस्तों अगर आप इस मिशन में शामिल होना चाहते हैं तो इस वीडियो को उन लोगों तक जरूर पहुंचाएं जिनको एजुकेशन की जरूरत है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सिंधु घाटी सभ्यता से। ये टॉपिक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता का जो विस्तार है वो 2500 से लेके 1750 के बीच में रहा है। तो इस अवधि को आप लोग याद रख लें। इसकी खोज, सिंधु घाटी सभ्यता की खोज किसने की थी? राय बहादुर दयाराम साहनी ने की थी। कब की थी? 1921 में। दोस्तों सिंधु घाटी जो सभ्यता है ये कहाँ पे है, किस देश में है, अगर आप लोगों को पता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करें। दोस्तों एक्टिव लर्निंग करना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। अब जब आप वीडियो देख के चले जाते हैं तो पैसिव लर्निंग होती है, एक्टिव लर्निंग जरूर करें। तो इसकी मुख्य विशेषता क्या है? सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे मुख्य विशेषता क्या है? नगर योजना। सीधा पूछ लेते हैं ये प्रश्न। मोहनजोदड़ो में एक विशाल स्नानागार है, ये भी प्रश्न पूछा गया है। और यहाँ पे एक प्रश्न ये भी बनता है, काफी इंपॉर्टेंट है, कि कांसे की नर्तकी की जो मूर्ति है वो कहाँ पे है? तो वो मोहनजोदड़ो में है। और रंगपुर एवं लोथल, दोस्तों यहाँ पे लोथल होगा। रंगपुर और लोथल से चावल के दाने मिले हैं, लेकिन चावल के जो प्रथम साक्ष्य है वो कहाँ पे मिले हैं? लोथल से मिले हैं। लोथल में सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न ये भी बनता है कि जो प्रसिद्ध बंदरगाह है वो कहाँ पे है? तो वो लोथल में होगा। और लोथल कहाँ पे है? गुजरात में। अब हम चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। दोस्तों अगर अभी आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है और आप चाहते हैं कि इस टाइप की आपको वीडियो मिले तो आप लोग कमेंट बॉक्स में यस टाइप कर सकते हैं, यस टॉपिक, या फिर टॉपिक लिख के यस लिख सकते हैं, टॉपिक यस। तो बौद्ध धर्म, बौद्ध धर्म में यहाँ पे हम लोग बात करेंगे महात्मा बुद्ध की। महात्मा बुद्ध का बचपन का नाम क्या है? सिद्धार्थ। महात्मा बुद्ध का जन्म कब हुआ था? 563 बीसी में। कहाँ पे हुआ था? कपिलवस्तु। और कपिलवस्तु कहाँ पे है? नेपाल के निकट है, लुम्बिनी नामक स्थान पे हुआ था। महात्मा बुद्ध का जन्म 563 बीसी में कपिलवस्तु के निकट नेपाल के लुम्बिनी नामक स्थान पे हुआ था। और दोस्तों इन्होंने सबसे पहले अपना उपदेश कहाँ पे दिया था? टेट के एग्जाम में हमेशा ये प्रश्न पूछा जाता है, तो इन्होंने सबसे पहले अपना उपदेश सारनाथ में दिया था। और दोस्तों सारनाथ कहाँ पे है? वाराणसी में। वाराणसी कहाँ पे है? उत्तर प्रदेश में। तो इन चीज़ों को आप लोग याद रख लें। अब आपके पास यहाँ पे जो घटनाएं आ रही हैं इनको याद रखना भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी प्रश्न बनते हैं। दोस्तों जब महात्मा बुद्ध ने अपना घर छोड़ा था, गृह त्याग की जो घटना है उसे क्या कहा जाता है? महाभिनिष्क्रमण। ज्ञान जब इनको प्राप्त हुआ था उसे क्या कहा जाता है? संबोधि। जब इन्होंने प्रथम उपदेश दिया था उस घटना को क्या कहा जाता है? धर्मचक्र प्रवर्तन। जब इनकी मृत्यु हुई थी, जब इनको निर्वाण प्राप्त हुआ था, निर्वाण का मतलब होता है मोक्ष, तो उस घटना को क्या कहा जाता है? महापरिनिर्वाण। तो इन चीज़ों को आप लोग याद रख लें। और दोस्तों जो यहाँ पे चार बौद्ध संगीतियाँ हुई थी, लेकिन जो इंपॉर्टेंट है उनकी बात कर रहे हैं। तृतीय बौद्ध संगीति जो हुई थी वो पाटलिपुत्र में हुई थी। पाटलिपुत्र जो है वो पटना का प्राचीन नाम है। और उसमें शासक कौन था?
उस समय शासक जो था वो Ashoka था। चतुर्थ जो बौद्ध संगीति हुई थी वो प्रथम सदी ईस्वी पूर्व में हुई थी। कहाँ पे हुई थी ये? कुंडलवन में। और उसमें जो शासक था वो कौन था? कनिष्क था। तो इन चीज़ों को आप लोग याद रख लें। अब हम चलते हैं जैन धर्म। दोस्तों ये सुपर फास्ट रिवीजन हो रही है आप लोगों की, आपके एग्जाम बिल्कुल नज़दीक आ चुके हैं। तो चलिए यहाँ पे जैन धर्म की बात करते हैं। तो जैन धर्म में सबसे इंपॉर्टेंट बात है महावीर का। महावीर का बचपन का नाम वर्धमान था। महावीर का जन्म कब हुआ है? 540 ईसा पूर्व वैशाली के कुंडग्राम के निकट बिहार में हुआ है। महावीर का जन्म कहाँ पे हुआ है? महावीर का जन्म बिहार में हुआ है। कब हुआ है? 540 में। ठीक है, तो इस चीज़ को भी याद रख लें, कंपैरिजन करके पढ़ना काफ़ी आसान रहता है। प्रथम उपदेश कहाँ दिया था इन्होंने? राजगृह में। इन्होंने 12 वर्ष की कठिन तपस्या के बाद महावीर को ज्ञान की प्राप्ति हुई। और ये जो ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, वृक्ष पूछ लेते हैं तो कौन सा वृक्ष है वो? साल वृक्ष। अगर महात्मा बुद्ध की बात करेंगे तो वो पीपल का वृक्ष होगा, अगर महावीर की बात करेंगे तो वो साल का वृक्ष होगा। दोस्तों जो प्रथम जैन संगीति हुई थी वो 300 ईस्वी पूर्व में हुई थी। कहाँ पे हुई थी? पाटलिपुत्र में। पाटलिपुत्र कहाँ पे? बिहार में है। ठीक है, और इसके जो अध्यक्ष थे वो कौन थे? स्थूलभद्र। दोस्तों अगर आप लोग हिस्ट्री को डिटेल में पढ़ना चाहते हैं और आपके पास समय की कमी है कि आपको समझ ही नहीं आ रहा है कि आपने कैसे पढ़ना है, तो आप लोग हिस्ट्री के क्रैश कोर्स को जरूर देख लीजिएगा, वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसकी हर एक लाइन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी सारे लोगों ने इसे पसंद भी किया है। तो प्लेलिस्ट में जाके आप लोग उसे चेक कर सकते हैं। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ved। दोस्तों ये प्रश्न भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सीधा प्रश्न पूछते हैं वेदों से भी। ved का अर्थ होता है ज्ञान। ved हमारे कितने? चार प्रकार के ved हैं। एक है ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। दोस्तों ऋग्वेद से रिलेटेड प्रश्न काफी होते हैं। ऋग्वेद में 10 मंडल है। ये प्रश्न सीधा पूछ लेते हैं कि ऋग्वेद में कितने मंडल है और कितने श्लोक हैं। दोस्तों ऋग्वेद में 10 मंडल और 1028 श्लोक हैं। और ये प्रश्न गायत्री मंत्र का उल्लेख किस ved में मिलता है? प्रश्न ऐसे पूछा जाता है कि गायत्री मंत्र का उल्लेख किस ved में मिलता है, तो दोस्तों वो ऋग्वेद में मिलता है। और ऋग्वेद जो है सबसे प्राचीन ved है। यजुर्वेद जो है वो गद्य और पद्य दोनों में है। दोस्तों यजुर्वेद है वो गद्य और पद्य दोनों में है। और यहाँ पे आपको बताना चाहता हूँ जो गद्य है उसमें कौन सा पक्ष आता है? कृष्ण यजुर्वेद, और शुक्ल पक्ष जो है वो उसमें पद्य आता है। ठीक है, सामवेद को भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है। प्रश्न ऐसे पूछा जाता है कि भारतीय संगीत का जनक किस ved को कहा जाता है, तो वो सामवेद को कहा जाता है। दोस्तों जब भी आप कोई टॉपिक पढ़ते हैं, क्विज करके प्रश्न अराइज करके जब आप पढ़ते हैं तो वो चीज़ें लंबे समय तक याद रहती हैं। तो इसलिए मैं यहाँ पे प्रश्न अराइज करके आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ। अथर्ववेद में रोग निवारण, तंत्र मंत्र, जादू टोना, वशीकरण, विवाह प्रेम आदि है। दोस्तों जो आपके पास अथर्ववेद है इसमें रोग हो गया कि रोग को किस तरह से ठीक करना है, और तंत्र मंत्र जैसे जादू टोना हो गया, वशीकरण किस तरह से वशीकरण करना है, विवाह प्रेम, ये सारी घटनाएं किसमें है? अथर्ववेद में है। दोस्तों सबसे प्राचीन जो ved है वो ऋग्वेद है और सबसे बाद का ved जो है वो अथर्ववेद है। दोस्तों अथर्ववेद को पहले इंक्लूड ही नहीं किया जाता था, लेकिन बाद में इसे ved की संज्ञा दी गई और इसे इंक्लूड कर दिया गया। तो सबसे प्राचीन ved ऋग्वेद है और सबसे अगर पूछेंगे नया ved तो वो आपके पास कौन सा आएगा? अथर्ववेद।
चलिए अब हम चलते हैं शैव धर्म के बारे में। दोस्तों यहाँ पे शैव धर्म से रिलेटेड प्रश्न कई बार पटवारी के एग्जाम में पूछा गया है, कई बार टेट के एग्जाम में पूछा गया है, तो टीजीटी आर्ट्स कमीशन में भी ये प्रश्न पूछे जाते हैं, तो आप लोग इनको भी देख लीजिएगा। शैव धर्म जो है भगवान शिव से रिलेटेड है और जो भी धर्म भगवान शिव से रिलेटेड है उस धर्म को क्या कहा जाता है? शैव धर्म कहा जाता है। दोस्तों जो भगवान शिव की पूजा करते हैं उनको क्या कहा जाता है? उनको शैव कहा जाता है। महाभारत के अनुशासन पर्व में लिंग पूजा का उल्लेख किया गया है। महाभारत का जो अनुशासन पर्व है उसमें लिंग पूजा के बारे में बताया हुआ है और लिंग पूजा का जो सबसे पहले स्पष्ट उल्लेख मिलता है वो कहाँ पे मिलता है? मत्स्य पुराण में। दोस्तों यहाँ पे मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि चाहे औरतें थी या फिर शूद्र जाति के जो लोग थे उनको ved पढ़ने की अनुमति नहीं थी, लेकिन उनको पुराण पढ़ने की अनुमति थी। और दोस्तों केवल पुराणों की संख्या पूछी जाती है तो पुराणों की संख्या कितनी है? 18। और उपनिषद की संख्या कितनी है? 108। अब यहाँ पे आपके पास फैक्ट आ रहा है, एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण राष्ट्रकूटों के द्वारा करवाया गया था। सीधा प्रश्न होता है कि एलोरा के प्रसिद्ध जो कैलाश मंदिर है इनका निर्माण किसने करवाया? तो ये राष्ट्रकूटों के द्वारा करवाया गया था। राज राजेश्वर शिव मंदिर का निर्माण चोल शासक राजराज प्रथम के द्वारा करवाया गया था और इस मंदिर को बृहदेश्वर मंदिर भी कहा जाता है। किस मंदिर को बृहदेश्वर मंदिर कहा जाता है? तो आपके सामने यहाँ पे लिखा हुआ है राज राजेश्वर शिव मंदिर को। और इसका निर्माण किसने करवाया था? चोल शासकों ने। और चोल शासक कौन थे? राजराज प्रथम। अब हम चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, haryankvansh. दोस्तों haryankvansh का जो संस्थापक था वो Bindusara था और Bindusara किस धर्म को मानता था? बौद्ध धर्म को मानता था। और वो मगध की गद्दी पर कब बैठा था? 544 ईस्वी में। ठीक है, तो इस चीज़ को याद रख ले। और अभी आपके पास जो प्रश्न आ रहा है, यहाँ पे जो फैक्ट आ रहा है, ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट है। Bindusara ने मगध पर कितने साल के लिए शासन किया था? 52 ईयर। दोस्तों यहाँ पे 16 महाजनपदों का उल्लेख मिलता है। अगर आप लोगों ने वो चीज़ें पढ़ी हैं, 16 महाजन अंगुत्तर निकाय एक ग्रंथ है, उसमें 16 महाजनपदों के बारे में बताया हुआ है। तो जो मगध था वो काफ़ी ज़्यादा शक्तिशाली था, उस पर Bindusara ने 52 ईयर तक शासन किया है। महात्मा बुद्ध की सेवा में Bindusara ने राज्य वैद्य जीवक को भेजा। काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये भी कि महात्मा बुद्ध की सेवा में Bindusara ने किस राज्य वैद्य को भेजा था, जो उनके दरबार में वैद्य थे, उनका क्या नाम था? उनका नाम था जीवक। अब जो फैक्ट आपके पास आ रहा है, अगर आपने टीजीटी आर्ट्स कमीशन 2019 का क्वेश्चन पेपर देखा है तो उसमें आपको ये प्रश्न मिल जाएगा। अगर आपने वो नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है वो भी। मगध की राजधानी गिरिव्रज राजगृह में थी। दोस्तों मगध की जो राजधानी थी वो राजगृह में थी, जिसका प्राचीन नाम क्या था? गिरिव्रज। haryankvansh का जो अंतिम शासक था वो उदयन था, जो पाटलिपुत्र का संस्थापक भी था। प्रश्न सीधा पूछा जाता है कि पाटलिपुत्र का संस्थापक कौन था, तो वो उदयन था। अगर इनके वंश के बारे में पूछेंगे तो वो होगा haryankvansh.
इसने पाटलिपुत्र को अपनी कैपिटल बनाया था। अब हम चलते हैं नेक्स्ट की तरफ, शिशुनाग वंश। शिशुनाग वंश का जो संस्थापक है वो कौन है? शिशुनाग है। शिशुनाग वंश ने अपनी राजधानी पाटलिपुत्र से बदलकर कहाँ पे कर दी थी? वैशाली में। लेकिन जब कालाशोक का शासन आया उसने क्या किया, उसने फिर से पाटलिपुत्र को फिर से उसने राजधानी बनाया। और ये किसका उत्तराधिकारी था? ये शिशुनाग का उत्तराधिकारी था। कौन? कालाशोक। कालाशोक ने जो दूसरी बौद्ध महासभा का आयोजन वैशाली में करवाया था। सीधा प्रश्न यहाँ पे भी आ जाता है कि जो सेकंड बौद्ध संगीति हुई थी उसका आयोजन किसने करवाया था? तो दोस्तों ये करवाया था कालाशोक ने। और कहाँ पे करवाया था ये? वैशाली में। शिशु Nagvash का जो अंतिम शासक था, अंतिम शासक याद रखना भी काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है, नंदीवर्धन। अब हम चलते हैं नेक्स्ट की तरफ, नंदवंश। काफी इंपॉर्टेंट ये भी आपके पास वंश आ जाता है। दोस्तों इन चीजों का हम लोग इग्नोर कर देते हैं, लेकिन पेपर में क्वेश्चन बन जाते हैं, एक भी बनेगा दो भी बनेगा तो काफी इंपॉर्टेंट हो जाएगा वो। तो नंदवंश का संस्थापक महानंदिन था। इसका वध एक शूद्र दासी पुत्र महापद्मनंद ने किया था। नंदवंश का जो संस्थापक था वह महानंदिन था और इसका जो वध कर दिया था वो किसने किया था? महापद्मनंद ने किया था। महापद्मनंद ने पहली बार कलिंग पर विजय की और इसने इसका उल्लेख कहाँ पे किया? हाथी गुफा अभिलेख में किया। महापद्मनंद ने कलिंग से एक जैन प्रतिमा को भी उठाकर ये लाया था। महापद्मनंद जो था उसने सबसे पहले जब कलिंग पर विजय प्राप्त की तो उसका उल्लेख उसने कहाँ पे किया? हाथी गुफा में किया। और उसने महापद्मनंद जो था उसने कलिंग से एक जैन प्रतिमा को उठा के ले आया था ये, तो ये भी फैक्ट इंपॉर्टेंट है। नंदवंश का अंतिम शासक कौन रहा है? धनानंद। धनानंद के समय 326 BC में सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया। सिंपल यहाँ पे दोस्तों फैक्ट पूछ लिया जाता है कि भारत पर सिकंदर ने कब आक्रमण किया, तो ये किया था 326 BC में। और किसके शासनकाल में किया था ये आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे, धनानंद। धनानंद को हराकर चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य वंश की स्थापना की थी। ये आपके पास काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने जो स्थापना की थी मौर्य वंश की, किसे हराकर की थी? तो धनानंद को। धनानंद जो था वो काफी घमंडी था और उसने चाणक्य जो है उनका अपमान किया था। इसके बारे में हम आगे देखते हैं, आपको यहाँ पर बताता हूँ। चंद्रगुप्त मौर्य ने चाणक्य की सहायता से नंद राजवंश को खत्म कर दिया था और मौर्य वंश को स्थापित किया था। दोस्तों चंद्रगुप्त मौर्य जो था उनके गुरु जो थे वो चाणक्य थे। चाणक्य की सहायता से ही, उनकी हेल्प से ही इन्होंने नंद राजवंश को खत्म कर दिया, जैसे मैंने आपको पहले बताया। तो धनानंद जो था वो बहुत ही घमंडी था और उसने चाणक्य की बेइज्जती की थी और चाणक्य ने उस बेइज्जती का बदला लेने के लिए उनके शासन का, उनके शासक होने का पूरा उन्होंने विनाश कर दिया। और उन्होंने किसकी हेल्प ली थी? चाणक्य ने किसे अपना मेन शिष्य बनाया? चंद्रगुप्त मौर्य को। और चंद्रगुप्त मौर्य ने अच्छे तरीके से चाणक्य का साथ दिया और नंद राजवंश धनानंद को हरा के उन्होंने मौर्य वंश की स्थापना की। अब आपके पास सीधा फैक्ट यहाँ पे भी आता है, सेल्यूकस ने मेगास्थनीज को राजदूत के रूप में चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा और इसने इंडिका नामक पुस्तक की रचना की। काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये भी दोस्तों। ये सेल्यूकस निकेटर था, उसने मेगास्थनीज को राजदूत के रूप में, यहाँ पे आप लोगों ने कंफ्यूज नहीं होना है। कई बच्चे यहाँ पे चंद्रगुप्त द्वितीय कर देते हैं, तो ऐसा नहीं करना है। चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में सेल्यूकस निकेटर ने मेगास्थनीज को एज the ambassador भेजा था और इन्होंने किस पुस्तक की रचना की? इंडिका। मैगस्थनीज ने इंडिका नामक पुस्तक की रचना की। इंडिका में दोस्तों यहाँ पे कई बार ऐसे पूछा जाता है, जो चाणक्य ने एक ग्रंथ की रचना की थी जिसका नाम था अर्थशास्त्र, तो उसमें पॉलिटिकल सिस्टम के बारे में बताया गया है। तो मैक्सिमम चांसेस है कि इंडिका के बारे में अगर पूछ लें तो आपको पता होना चाहिए। इंडिका में मौर्य काल के प्रशासन, समाज और अर्थव्यवस्था पर महत्वपूर्ण प्रकाश डाला गया है। इंडिका में किसके बारे में प्रकाश डाला गया है? एक तो मौर्य काल में प्रशासन और समाज की जो अर्थव्यवस्था है इसके बारे में इन्होंने बताया है। चंद्रगुप्त मौर्य ने जैन मुनि भद्रबाहु जैन धर्म की शिक्षा ली और श्रवण बेलगोला 297 ईस्वी पूर्व में उपवास के द्वारा उन्होंने अपना शरीर जो था वो त्याग दिया था। चंद्रगुप्त मौर्य जो थे उन्होंने जैन मुनि के द्वारा, जैन मुनि कौन थे, भद्रबाहु से जैन शिक्षा प्राप्त की और श्रवण बेलगोला में इन्होंने बहुत टाइम लंबे समय तक उपवास रखा, फास्ट रखा और 297 में ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई थी। अब हम चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। Bindusara और Ashoka, दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे आप देख लेना कि कैसे कैसे प्रश्न बनते हैं। चंद्रगुप्त मौर्य का जो पुत्र था उनका नाम था Bindusara और ये इनका उत्तराधिकारी भी बना। यूनानियों ने इसे क्या कहा है? अमित्रघात, जिसका क्या मतलब होता है? शत्रु का नाश करने वाला। सीधा फैक्ट होता है। यूनानियों ने Bindusara को क्या कहा है? तो इसका सही जवाब होगा अमित्रघात। और अमित्रघात जो है इसका क्या मतलब होता है? शत्रु का नाश करने वाला। दोस्तों Bindusara का जो शासनकाल है वो 298 ईस्वी से लेकर 273 ईस्वी के बीच में रहा है और Bindusara की जो मृत्यु है वो 273 ईस्वी में हो गई थी। Bindusara के पुत्र का क्या नाम है? Ashoka था, जो कि मौर्य शासकों में सबसे ज्यादा महान था। Ashoka प्रथम ने भारतीय सम्राट, दोस्तों Ashoka जो था वो पहला ऐसा भारतीय सम्राट हुआ जिसने क्या किया, लोगों से संपर्क करने के लिए अभिलेखों का सहारा लिया। और दोस्तों जो इनके अभिलेख थे 1837 ईस्वी में जेम्स प्रिंसेप, इसको आप याद रख लें, इनका नाम याद रख लें कि Ashoka के जो अभिलेख थे उसे सबसे पहले किसने पढ़ा, सफलतापूर्वक किसने पढ़ा, तो इनका नाम है जेम्स प्रिंसेप। और ये कब पढ़ा था इन्होंने? 1837 ईस्वी में। दोस्तों कलिंग का युद्ध जो हुआ था इसके बाद Ashoka ने क्या किया, बौद्ध धर्म को अपना लिया। यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ, इसकी डेट याद रख लें 261 BC। 261 BC जब Ashoka को शासन करते हुए 8 साल हो गए थे, तो उन्होंने 261 BC Kalinga का युद्ध हुआ। कलिंग कहाँ पे है? उड़ीसा में है। तो वहाँ पे युद्ध हुआ तो बहुत सारे निर्दोष लोग मारे गए, जिसकी वजह से इनका जो हृदय था वो परिवर्तित हो गया और इसके बाद इन्होंने बौद्ध धर्म को अपना लिया था। तो ये घटना इतिहास में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इनको हमेशा ही एक अच्छे तरीके से ट्रीट किया जाता है, इनको अच्छे तरीके से लिया जाता है। दोस्तों ये आज के हमारे प्रश्न थे, आपको ये कैसे लगे हैं आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आप लोगों ने मुझे इतना समय दिया, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much दिल से।